तो मैं राकेश बत्रा आज की इस वीडियो के अंदर हम चैप्टर 5 क्लास 10th NCERT book से एग्जाम्पल नंबर 13 और 14 कवर करेंगे। एग्जाम्पल नंबर 13 में हमको बताया, पूछा गया है कि कितनी टर्म्स इस एपी की ली जाए कि टोटल सम 78 हो जाए। इसके लिए आपको एक formula sum of n terms of an AP हमने पिछली वीडियोस के अंदर डिस्कस किया गया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी है तो एक बार देख लीजिएगा। Sum of n terms of an AP का formula n by two n number of terms, two a a first term plus n minus one into d, d common difference. यहाँ हमारी सीक्वेंस है 24, 21, 18, तो first term a 24, d common difference 21 minus 24 minus 3 और सम ऑफ एन टर्म्स 78 दे रखा है, हमें एन कैलकुलेट करना है। सम ऑफ एन टर्म्स का formula n by two, two a, a के प्लेस पर 24 plus n minus one into d, d के प्लेस पर माइनस थ्री इक्वल टू 78। इस 2 को इधर शिफ्ट कर दो, मल्टीप्लाई हो जाएगा। 78 को 2 से मल्टीप्लाई किया 156 हो गया। अंदर मल्टीप्लाई करते ये n बाहर ही रहने दो, 2 into twenty four forty eight minus three n plus three, multiply करते हैं n को माइनस थ्री एन से, minus three n square, forty eight plus three fifty one और n से मल्टीप्लाई किया फिफ्टी वन एन, 156 को इधर लाओ, माइनस हो गया। अब ध्यान दो तीनों के तीनों टर्म्स 3 से डिवाइड हो रही है, तो मैं दोनों तरफ माइनस थ्री से डिवाइड कर देता हूं, माइनस भी कॉमन ले लिया, ये आप कह सकते हो कि माइनस थ्री कॉमन ले लिया, वो zero upon minus three zero हो गया। माइनस थ्री से हमने डिवाइड किया तो ये मिल गया n square plus fifty one n की जगह माइनस सेवनटीन एन, फिफ्टी वन को 3 से डिवाइड किया, प्लस की जगह माइनस, ये माइनस की जगह प्लस फिफ्टी टू। अब दो नंबर ऐसे लेने हैं जिनको मल्टीप्लाई करके 52 आए और ऐड करके 17 आए। मल्टीप्लाई करें तो 15, ऐड करें तो 17। 13 को 4 से मल्टीप्लाई करें, 13 4 जा 52, 13 और 4 17, तो इसके फैक्टर्स बना लेते हैं। फैक्टर्स बन जाएंगे n minus thirteen, n minus four equal to zero, n की एक वैल्यू 13 और n की एक वैल्यू 4, यानी पहली 13 टर्म्स का सम करें वो भी 78 आएगा, या पहली 4 टर्म्स का सम करें वो भी 78 आएगा। ऐसा क्यों हुआ कि पहली 4 टर्म्स का सम और पहली 13 टर्म्स का सम सेम आएगा? कारण इसके पीछे क्या है कि इस सीक्वेंस को ध्यान से देखें, d नेगेटिव है, तो एक टर्म के बाद, एक टर्म के बाद टर्म्स नेगेटिव होनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो कुछ नेगेटिव टर्म्स और कुछ पॉजिटिव टर्म्स आपस में कैंसिल हो जाएंगी। यानी कह हम ये भी सकते हैं कि इसका मतलब ये हुआ कि टर्म नंबर फाइव से, क्योंकि एस फोर सेवेंटी एट है, एस थर्टीन भी सेवेंटी एट है, इसका मतलब ये हुआ कि पांचवी टर्म, छठी टर्म, सातवीं टर्म, चलते चलते थर्टींथ टर्म, अगर हम इन टर्म्स में देखें तो इनमें से कुछ टर्म्स पॉजिटिव होंगी और कुछ टर्म्स नेगेटिव होंगी, और उनको जब ऐड करेंगे तो रिजल्ट हमको मिल जाएगा जीरो। यानी पांचवी टर्म से लेके तेरहवीं टर्म तक जितनी भी टर्म्स हैं, अगर उन सारी टर्म्स का सम जीरो है तो इसका मतलब पहली चार टर्म्स का सम और पहली थर्टीन टर्म्स का सम इक्वल आएगा। कभी-कभी एग्जाम में वो पूछ लेता है, एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि कभी-कभी एग्जाम में पूछ लेता है कि एक्सप्लेन दी डबल आंसर, तो उसके अंदर आपको ए फाइव से लेके ए थर्टीन तक का सम कैलकुलेट करके दिखाओगे, वो जीरो आना चाहिए। अब एग्जाम्पल नंबर फोर्टीन पे, वेरी इंपॉर्टेंट, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है कि हमें पहली एन टर्म्स का सम फाइंड करना है, पहले एन नेचुरल नंबर्स का सम फाइंड करना है। पार्ट वन में कहता है कि पहले वन थाउजेंड पॉजिटिव इंटीजर्स का सम फाइंड करो, यानी एस फाइंड सम फाइंड करना है one plus two plus three plus four dot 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 कहां तक, वन थाउजेंड तक। यहां फर्स्ट टर्म वन है, कॉमन डिफरेंस भी वन है, एन और एल दोनों ही वन थाउजेंड है। यहां चांस है क्योंकि कॉमन डिफरेंस वन है, तो इसका मतलब नंबर ऑफ टर्म्स या लास्ट टर्म दोनों ही वन थाउजेंड है। अगर हमें लास्ट टर्म पता हो, नंबर ऑफ टर्म्स पता हो, तो फॉर्मूला सम का ये लगाया जाता है, n by two into first term plus last term. N by two, N one thousand है, divided by two, first term one, last term one thousand है। तो बहुत सिंपल होगा ये five hundred into one thousand one, five hundred को वन थाउजेंड वन से मल्टीप्लाई किया तो ये मिल गया मेरे पास, ये मेरा हो गया आंसर। अब इसी के पार्ट टू पर मूव करते हैं। इसके पार्ट टू में क्या कहता है, पहले एन पॉजिटिव नेचुरल नंबर्स का सम फाइंड करो, पहले एन पॉजिटिव इंटीजर्स का सम फाइंड करो। तो एस एन, पहली टर्म वन, दूसरी टर्म टू, तीसरी टर्म थ्री, आखिरी टर्म एन। यहां पर first term one, common difference one, L और एन दोनों ही एन है।
तो सम ऑफ एन टर्म्स का formula n by two into first term plus last term. N by two first term है वन, लास्ट टर्म है एन, तो sum of first n natural numbers का फॉर्मूला। ये formula examination point of view से भी इंपॉर्टेंट तो है ही, कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कि पहले एन नेचुरल नंबर्स का sum n into n plus one by two होता है, और ब्रीफ में इसको सिग्मा एन से भी लिख देते हैं। याद रख लीजिएगा, सिग्मा एन का मतलब पहले एन नेचुरल नंबर्स का सम, और ये होता है n into n plus one by two. Thank you, thank you very much for watching the video.